हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Studycoach91 YouTube चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि Urise Portal पे जो नई अपडेट आई है आप लोग के रिज्यूम को और जो जॉब नोटिफिकेशन का ऑप्शन आया है, ठीक है, वो रिज्यूम की जो ऑप्शन है आप लोग उससे रिज्यूम को कैसे बना सकते हो, यानी कि जो नई अपडेट आई है Urise Portal पे उसके माध्यम से आप लोग रिज्यूम को कैसे बना सकते हो, स्टेप बाय स्टेप आप लोग को फुल प्रोसेस के बारे में बताने वाले हैं। तो वीडियो के साथ आप सभी लोग पूरा अंत तक बने रहिएगा। अगर फिर भी कहीं आपका डाउट रहता है तो यार कमेंट बॉक्स खुला है भाई, कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। तो चलिए मैं बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। अभी तक जितने भी लोग चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वे सभी लोग लेटेस्ट अपडेट को सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और साथ में आप लोग टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो देखिए सबसे पहले आप लोग को कहाँ जाना है, यूराइज के स्टूडेंट लॉगिन पोर्टल पे, जिसका लिंक आप लोग को मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जैसे ही आप लोग उस लिंक पर क्लिक करो, डायरेक्टली आप लोग स्टूडेंट लॉगिन के पोर्टल पे आ जाओगे। अब यहाँ पर आने के बाद में आप लोग को सबसे पहले यहाँ पर अपनी यूराइज आईडी डालनी है और यहाँ पर जो है आप लोग को अपनी पासवर्ड डालनी है। उसके बाद में आप लोग को लॉगिन बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग अपनी यूराइज आईडी और पासवर्ड डाल करके लॉगिन पर क्लिक करोगे, आप सभी के सामने स्टूडेंट पोर्टल की डैशबोर्ड ओपन हो जाएगी आपकी, ठीक है। तो यहाँ पर अब आप लोग की जो नई ऑप्शन आ रही है, यहाँ पर देखिए प्लेसमेंट की, इस पर आप लोग को क्लिक कर देना है। प्लेसमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर देखिए रिज्यूम बिल्डर का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है, ठीक है। अगर आप भाई मोबाइल फोन से कर रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं। अपनी मोबाइल फोन में डेस्कटॉप साइट को इनेबल कर लीजिए। जिस तरीके से सेम जो है आप लोग को वीडियो में दिखाई दे रहा है उसी तरीके से सेम जो है आप लोग के मोबाइल फोन में भी ओपन होगा और फिर उसके माध्यम से आप सभी लोग वैसे ही कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग को रिज्यूम बिल्डर पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे, आप सभी के सामने सबसे पहले यहाँ पर देखिए कैंडिडेट इंफॉर्मेशन ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। कैंडिडेट इंफॉर्मेशन में सभी चीज़ें फिल हैं पहले से ही, इसमें आप लोग को कुछ भी फिल नहीं करना है। आप लोग को नीचे चले आना है। नीचे यहाँ पर देखिए आप लोग के सामने पर्सनल डिटेल्स ओपन हो रहा है, ठीक है। पर्सनल डिटेल्स में सबसे पहले आप लोग की डेट ऑफ बर्थ है जो कि ऑलरेडी फिल है। उसके बाद में जेंडर भी आप लोग की ऑलरेडी फिल है, फादर नेम भी फिल है। यहाँ पर आप लोग को फादर ऑक्यूपेशन डालनी है, जो भी आपके पिताजी की ऑक्यूपेशन है उसे आप लोग डाल दीजिए। उसके बाद में यहाँ पर मदर नेम आपकी फिल है, यहाँ पर आप लोग को मदर ऑक्यूपेशन डाल देनी है, ठीक है। हाउस वाइफ है या जो भी है, जो भी काम करती हैं उसे आप लोग को यहाँ पर लिख देनी है, ठीक है। यहाँ पर आपकी मदर लैंग्वेज क्या है उसे आप लोग को डाल देनी है। यहाँ पर आप लोग कौन कौन सी लैंग्वेज जानते हैं, ठीक है, हिंदी, इंग्लिश, जो जो लैंग्वेज आप लोग जानते हैं यहाँ पर आप लोग उसे कामा लगा करके लिख दीजिए, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आप लोग की फैमिली की मंथली इनकम टोटल जो है फैमिली की मंथली इनकम कितनी है वो आप लोग को यहाँ पर फिल करनी है। आपके फैमिली में टोटल कितने मेंबर्स है वो आप लोग को यहाँ पर डाल देनी है। उसके बाद में आपका होम टाउन क्या है यहाँ पर डाल दीजिए, ठीक है। अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर यस कर दीजिए, अदरवाइज यहाँ पर आप लोग नो कर दीजिए, ठीक है।
अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो किस टाइप के हैं वो आप लोग को यहाँ पर लिख देनी है, ठीक है। उसके बाद में आप लोग को ये सभी डिटेल्स फिल करने के बाद में नीचे चले आना है। नीचे आप लोग को फिल करना है मेलिंग डिटेल्स, यानी कि आप लोग की एड्रेस, ठीक है। एड्रेस आप लोग को कैसे फिल करना है, सबसे पहले यहाँ पर आप लोग को अपनी विलेज, ठीक है, विलेज और पोस्ट डाल देनी है। ऊपर वाले में विलेज आप लोग को और पोस्ट डाल देनी है। उसके बाद में यहाँ पर आप लोग को अपनी पिन कोड डाल देनी है, जो भी आपकी 6 डिजिट की पिन कोड होती है। उसके बाद में यहाँ पर आप लोग की कंट्री चूज कर लेनी है, इंडिया। उसके बाद में यहाँ पर आप लोग को अपनी स्टेट, जिस भी स्टेट से, जिस भी राज्य से आप लोग हैं उस राज्य को यहाँ पर आप लोग को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में उस राज्य में जितनी भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं आप सभी के सामने ओपन हो जाएंगी। अपनी डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर आप लोग को सिलेक्ट कर लेनी है, ठीक है। मैं आप लोग को एक डेमो के हिसाब से दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये सभी चीजें करने के बाद में आप लोग को नेक्स्ट यहाँ पर देखिए रिज्यूम डिटेल्स पर क्लिक करना है। रिज्यूम डिटेल्स में अगर आप भाई देखिए प्लेसमेंट में इंटरेस्टेड है तो यहाँ पर यस कर दीजिए, ठीक है। इंटरेस्टेड इन हायर स्टडीज तो यस कर दीजिए, अदरवाइज नो कर दीजिए। उसके बाद में अगर आप सेल्फ स्टार्टअप में इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ पर यस कर दीजिए, अदरवाइज नो कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पर आप लोग को अपनी ड्रीम कंपनी का नाम लिखना है जिसमें आप जॉब करना चाहते हैं, जो भी आपकी है, ठीक है। टीसीएस वगैरह, टीसीएस हो गया, विप्रो हो गया, जो भी आपकी ड्रीम कंपनी है वो यहाँ पर आप लोग अपनी ड्रीम कंपनी का नाम लिख दीजिए, ठीक है। उसके बाद में अगर आपके पास कोई स्किल्स है, जैसे कि आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सी सीखे हैं, सी प्लस प्लस, जावा, अगर कोई भी स्किल्स है आप लोग इस स्किल्स का नाम यहाँ पर डाल दीजिए, ठीक है। उसके बाद में अगर आपके पास कोई इंटरनेशनल सर्टिफिकेट है तो उसे जो है यहाँ पर आप लोग लिख दीजिए, ठीक है। उसके बाद में अगर आप भाई किसी कंपनी में प्लेस्ड है तो उसकी डिटेल्स आप लोग को यहाँ पर फिल कर देनी है, ठीक है। उसके बाद में आप लोग को semester and year details fill करनी है, ठीक है। सेमेस्टर में अगर आप भाई लेटरल एंट्री से एडमिशन लिए तो यहाँ पर आप लोग को क्लिक कर देना है, ठीक है। अगर आप लेटरल एंट्री से एडमिशन नहीं लिए हैं तो इसको अनचेक कर दीजिए। उसके बाद में आप लोग को यहाँ पर फर्स्ट पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर जो है फर्स्ट सेमेस्टर की अपनी परसेंटेज को लिख दीजिए। अगर कोई बैकलॉग है उसमें तो यहाँ पर डाल दीजिए, ठीक है। अगर बैकलॉग कोई क्लियर हुआ है तो यहाँ पर फिल कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर प्लस पर क्लिक करके ऐसे ही आप लोग को सेकेंड सेमेस्टर की डिटेल्स फिल करनी है, यहाँ पर परसेंटेज डालनी है। अगर कोई बैकलॉग है तो उसकी जो है क्लियर्ड बैकलॉग हुई है तो वो डिटेल्स यहाँ पर डाल दीजिए, ठीक है। ऐसे ही आप लोग को छह सेमेस्टर की पूरी डिटेल्स यहाँ पर फिल कर देनी है प्लस प्लस करके, ठीक है। उसके बाद में आप लोग को प्रीवियस क्वालिफिकेशन डिटेल्स पे आ जानी है और यहाँ पर सबसे पहले आप लोग को टेंथ की डिटेल्स फिल करनी है। टेंथ यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद में अपने स्कूल या इंस्टीट्यूट का नाम यहाँ पर डाल दीजिए। आपने जिस भी बोर्ड से टेंथ कंप्लीट किया है उस बोर्ड का नाम यहाँ पर डाल दीजिए, ठीक है। उसके बाद में क्वालिफाइंग स्टेट, अपने राज्य का नाम जहां से आपने टेंथ कंप्लीट किया है उस राज्य का नाम यहां पर डाल दीजिए, ठीक है। उसके बाद में आपने टेंथ जो है किस वर्ष कंप्लीट किया, किस वर्ष आपने पास किया उसकी डिटेल्स यहाँ पर। आपकी जो टेंथ की मैक्सिमम मार्क्स थी यानी कि पूर्णांक कितना था, आपने उस पूर्णांक में से कितना नंबर पाया था वो यहाँ पर डाल दीजिए, परसेंटेज ऑटोमेटिक यहाँ पर काउंट होकर के आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में अगर आपकी कोई गैप ईयर है तो ईयर यहाँ पर आप लोग फिल कर दीजिएगा, नहीं तो आप लोग फिर एक्शन बटन पे यहाँ पर देखिए प्लस का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर जो है आप लोग अपनी टेन प्लस टू यानी ट्वेल्थ की डिटेल्स को फिल करनी है। ट्वेल्थ की डिटेल्स में आप लोग को सेम इसी तरीके से फिल करनी है। यहाँ पर अपने स्कूल या कॉलेज का नाम डाल दीजिए, यहाँ पर अपने बोर्ड का नाम डाल दीजिए जिस भी बोर्ड से आपने ट्वेल्थ कंप्लीट किया है। उसके बाद में जिस स्टेट से आपने ट्वेल्थ कंप्लीट किया है उस स्टेट का नाम यहाँ पर डाल दीजिए, ठीक है। उसके बाद में अपनी ईयर ऑफ पासिंग ट्वेल्थ की डाल दीजिए अगर आप किए हैं तो, ठीक है। अगर आप ट्वेल्थ नहीं किए हैं भाई तो यहाँ पर ट्वेल्थ की डिटेल्स ना फिल कीजिए, जितनी भी क्वालिफिकेशन है आप लोगों के पास सभी डिटेल्स यहाँ पर आप लोग फिल कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में अप्रेंटिसशिप डिटेल्स पे आप लोग को चले आना है। अप्रेंटिसशिप डिटेल्स में अगर आप भाई कहीं अप्रेंटिसशिप कर चुके हैं तो यस कीजिएगा, ठीक है। अगर कर चुके हैं तो ऑर्गेनाइजेशन नेम, सेक्टर नेम और यहाँ पर अपनी अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन नंबर, आपकी सैलरी कितनी रही है, कब से जो है कब तक आप लोगों ने अप्रेंटिसशिप किया है, ये पूरी डिटेल्स आप लोग को फिल करनी रहेगी। अगर आप अप्रेंटिसशिप नहीं किए हैं तो यहाँ पर आप लोग नो कर दीजिए। सभी डिटेल्स फिल करने के बाद में आप लोग को यहाँ पर सबमिट रिज्यूम पर क्लिक करना है। तो कुछ इस तरीके से सक्सेस का इन्फॉर्मेशन आएगा, आप लोग को डन कर देना है। उसके बाद में आप लोग को ऊपर चले आना है और यहाँ पर देखिए प्रिंट रिज्यूम का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आप लोग को क्लिक कर देनी है। प्रिंट रिज्यूम के ऑप्शन पर जब आप लोग क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से आप लोग की रिज्यूम जो है वो बनकर के रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों आप सभी लोग स्टेप बाय स्टेप इस तरीके से अपने रिज्यूम को बना सकते हो। तो दोस्तों जो आ रही है रिज्यूम बिल्डर की नई ऑप्शन आप लोग के Urise Portal पे, उसके माध्यम से आप सभी लोग स्टेप बाय स्टेप इस तरीके से रिज्यूम को बना सकते हो। आशा है आप लोगों को पूरी स्टेप जो है समझ में आई होगी। अगर किसी भी स्टेप में आपको प्रॉब्लम होती है तो आप सभी लोग जो है कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों अगर आप इसके बारे में कुछ और जानकारी लेना चाहते हैं, कुछ और भी आप लोग इसमें सीखना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर पूछिए, हम उसको बताने की पूरी कोशिश ज़रूर करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ में अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट जानकारी के साथ।